अच्छा भाई, लास्ट क्लास में हम लोगों ने जो था वो बाइनरी शिफ्टिंग को डिटेल में किया था, साइक्लिक शिफ्टिंग। उसके बाद हम लोगों ने लॉजिकल शिफ्टिंग की थी, अरिथमेटिक शिफ्टिंग की थी। आज जो आप लोगों का सेक्शन है that's your अल्लाह भला करे बिट वाइज ऑपरेशन, सही है। It's something bit manipulation जो है आप लोगों का monitoring Control System के साथ जो मिक्स होकर आती है ना, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो ज़रा इसको डिटेल में देखते हैं, एक एक चीज़ को समझते हैं और इसके जो पास पेपर्स के क्वेश्चन हैं आप लोगों के जो आ चुके हैं अब तक, किस तरीके के सवाल आते हैं उन सबको देखेंगे। बहुत आसान है, इतना कोई मुश्किल चीज़ नहीं है अगर समझ आ जाती है तो। लेकिन इसके बाद एक और लेक्चर है जो कि है थोड़े डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस Paper 3 के, तो वो मैं सॉल्व करके तो नहीं दिखाऊंगा, चलो उसके बारे में एंड में बात करते हैं, पहले तो स्टार्ट करते हैं इसको आज। चलो let's start. अच्छा, अब जो हम पढ़ने जा रहे हैं ना, क्लास के एंड में बात करते हैं इसके बारे में, जो डिफिकल्ट क्वेश्चन है Paper 3 वाले। Bit manipulation in monitoring control system. नहीं नहीं, थियोरेटिकल कुछ भी नहीं है अभी भी, it's all practice based. चलो अब हम कर रहे हैं बिट वाइज ऑपरेशन, सही है। अच्छा, हम लोगों ने कल क्लास में एक, सबसे पहली क्लास में एक क्वेश्चन सॉल्व किया था। Let me show that question to you. ऐसा सवाल हम लोगों ने सॉल्व किया था जिसमें हम लोगों को एक चीज़ पता चली थी यहाँ से कि जो आपकी बाइट्स होती है उसमें हर एक बिट जो होती है वो एक एज अ फ्लैग भी काम कर सकती है, उसकी वैल्यूज़ हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। अगर उसकी वैल्यू 1 होती है इसका मतलब है कि फ्लैग आपका ऑन हुआ हुआ है, और अगर उसकी वैल्यू 0 होती है तो उसका मतलब है कि फ्लैग आपका ऑफ हुआ हुआ है, मतलब फ्लैग जो है वो सेट नहीं हुआ हुआ। तो इसमें से हमने एक टर्म सीखी थी which is set, सही है। तो इसमें बहुत सारे काम होते हैं जब हम लोग monitoring Control System की बात करते हैं ना कि किसी चीज़ को चेक करना होता है, तो हम लोग देखते हैं हम लोग के लिए वैल्यूज़ बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं कि for example byte number, byte number 2 में बिट 5 जो है आप लोगों की, बाइट नंबर 2 में बिट 5 इधर क्या वैल्यू है, ये सब चीज़ें किस तरीके से चेक होती हैं, क्या यहाँ पे वैल्यू 1 है या नहीं है। अब फॉर एग्जांपल मुझे फ्लैग की वैल्यू यहाँ पे 0 थी, इसको 1 करना है, तो ये मैं किस तरीके से करूँगा। तो आज का जो चैप्टर है वो इस सब चीज़ों से रिलेटेड है। तो let's start with a little bit of theory, थोड़ी बहुत इसकी थ्योरी लिखवा दूँ मैं आप लोगों को। चलो, इन monitoring Control System थोड़ा सा स्पीड तेज रखेंगे क्योंकि इसके पास इसके क्वेश्चंस भी करने हैं। In monitoring and control system Monitoring control system, control system, each bit in a register, in a register or memory location can be used as a flag. तो हम लोगों के लिए जो वैल्यूज़ है ना कि वो वहाँ पे वन है या ज़ीरो है, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। Can be used as a flag and would need to be tested and would need to be tested need to be tested. Test मतलब कंपेयर करवाना होगा कि क्या वहाँ पे वन है या नहीं है, या तो सेट करवाना होगा। सेट का मतलब है कि वन कर दो, या तो मुझे उसको पूरा रिमूव करना होगा, वैल्यू को क्लियर करना होगा। तीन काम करवाने होते हैं, चेक करना होता है, कंपेयर, या तो सेट करोगे या तो क्लियर करोगे, या तो और क्लियर्ड सेपरेटली। तो ये तीन काम करवाने हैं और ये तीनों सीखेंगे हम लोग किस तरीके से करवाएंगे। अच्छा, तो अब हम लोग जो है तीन बिटवाइज ऑपरेशन जो है आप लोगों के पास मौजूद हैं। तीन कौन कौन से, मैं इनके सिर्फ बेसिक्स लिख रहा हूँ, ज़रूरी नहीं है कि ये इसी तरीके से अप्लाई हो जिस तरीके से मैं लिख रहा हूँ आप लोगों के लिए, लेकिन इससे थोड़ी बहुत आप लोगों को गाइडेंस हो जाती है, थोड़ा बहुत सोचने का जो है वो उसमें आप लोगों को आइडिया हो जाता है कि किस तरीके से मुझे सवाल के बारे में सोचना है। तो हम लोग इसको एग्जैक्टली तो फॉलो नहीं करेंगे, लेकिन इस जस्ट एक तरीके से कहीं अगर फंस जाओ तो ये इस्तेमाल कर सकते हो, सही। तो हम कुछ टर्म्स लिख रहे हैं यहाँ पे। एंड, एंड गेट जो होता है आप लोगों का, that's basically the concept over here. And जो होता है इज यूज्ड, अभी सिर्फ लिख लो, ये एंड में क्लियर हो जाएगा आप लोगों को। And is used to check if the bit has been set. अगर मुझे किसी भी पर्टिकुलर बिट को चेक करना है कि क्या वो सेट हुई हुई है या नहीं हुई हुई, सेट का मतलब क्या है पहले सब चार्ट पे मुझे ये बताएं। अगर मैं बोलता हूँ सेट तो इसका मतलब क्या है, इज इट जीरो और इज इट वन? सब जरा चैट पे एक्टिव हो मेरे साथ। अगर मैं बोल रहा हूँ if the bit has been set, तो बिट सेट का मतलब क्या है, इज इट वन या तो जीरो? राहित फिर से सोचो इसके बारे में भाई, जरा सब चैट पे एक्टिव हो जाएंगे मेरे, मेरे साथ जल्दी से, सब, सब चैट पे एक्टिव हो, जल्दी बताओ। अगर मैं बोल रहा हूँ बिट हैज बीन सेट तो इसका मतलब क्या है? सबका जवाब चाहिए मुझे, मैं आगे नहीं बढ़ूंगा ऐसे। सब चैट पे एक्टिव हो, कोई सोने का नहीं है भाई यहाँ पे।
बेहतरीन। द आंसर इज वन। अगर इसका मतलब है राय से देखिए बेटा, गौर से सुनो, यहाँ पे लिखा हुआ है and is use to check if the bit has been set. तो अगर मैं बोल रहा हूँ सेट का मतलब क्या होता है, bit has been set, bit has been set का मतलब ये होता है कि वन। एंड जो है वो चेक करता है कि क्या वो पर्टिकुलर बिट उधर वैल्यू वन है या जीरो है। ये सब चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता क्लियर होंगी। अगर सिर्फ और सिर्फ अभी जो सवाल किया मैंने तुमसे वो ये है कि सेट का मतलब क्या है। सेट का मतलब ये होता है कि वैल्यू वन होगी, सही है। एक्सप्लेन कुछ भी नहीं किया मैंने अभी। और जो होता है, और is used to set the bit. अभी से वैसे ही लिख लो इसको, set the bit. Then we have the third one which is XOR. XOR is used to clear a bit, clear a bit that has been set. अगर मैं क्लियर बोल रहा हूँ, क्लियर का मतलब क्या है, जीरो या वन? अच्छा, आज ना थोड़ा सा आप लोगों को नेटवर्क का इश्यू होगा। Let me reshare my screen. अच्छा ज़रा सब चैट पे एक मिनट एक्टिव हो मेरे साथ। सबका आवाज़ ले रहे मेरी? कोई लैग तो नहीं हो रहा? अब आवाज़ क्लियर है मेरी, ये बताओ पहले तो। कोई लैग तो नहीं हो रहा, ये बताओ पहले मुझे। Let me pause the recording first. चलो भाई, अच्छा हम लोग देख रहे थे ज़ॉर के बारे में ना। अगर मैं तुम लोगों को बोलता हूँ XOR is used to clear a bit that has been set, set का मतलब होता था वन, तो क्लियर का मतलब क्या होगा? जरा सब चैट पे एक्टिव हो मेरे साथ। अगर मैं बोल रहा हूँ क्लियर, तो क्लियर का क्या मतलब होगा? आशा समझ आ जाएगी, कोई मसला नहीं, ठीक है। वन को हम जीरो कर देंगे, बेहतरीन। चलो अब ज़रा एक एक करके स्टार्ट करते हैं। उससे पहले जो है मुझे ज़रा तुम लोगों को असेंबली लैंग्वेज के अंदर ना एक चीज़ होती है, दैट्स योर, ज़रा मैं तुम लोगों को दिखा दूँ। Let me write that for you. Assembly language notations.
Assembly language. चलो अच्छा, कुछ चीज़ें देखते हैं यहाँ पे हम लोग ज़रा अपने पास। हम लोगों के पास असेंबली लैंग्वेज में अगर हम बोलते हैं in assembly language, in assembly language we represent, we represent binary. अगर कोई वैल्यू बाइनरी वैल्यू है तो असेंबली लैंग्वेज में हम उसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं? हम बी से रिप्रेजेंट करते हैं, कैपिटल बी। तो let me use a different colour, capital B one zero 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 one. इस तरीके से हम लोग बाइनरी वैल्यूज को रिप्रेजेंट करवाते हैं। अच्छा, the second one is in assembly language we represent, अभी आहिस्ता आहिस्ता करके सारी चीज़ें जो हैं वो आप लोगों को सेंस बनाने लग जाएंगी खुद ही, जब हम इन सब चीज़ों को एक साथ लेके चलेंगे। अभी फ़िलहाल मैं इंडिविजुअल तुम लोगों को चीज़ें क्लियर कर रहा हूँ ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो तुम लोगों को। डेनरी वैल्यू को किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, अभी मतलब मेन टॉपिक स्टार्ट नहीं हुआ है, सही है। अगर कोई डेनरी वैल्यू मतलब कोई नंबर है तो उसका हम लोग किस तरीके से करते हैं, ज़रा बताओ, ये तो पता होना चाहिए तुम लोगों को। अगर कोई वैल्यू होती है, अगर मैं बोलूँ एल डी एम, उसके साथ कोई वैल्यू बोलना चाहूँ तो मैं क्या इस्तेमाल करता हूँ? हैशटैग, यस या नो? हैशटैग इस्तेमाल करते थे असेंबली लैंग्वेज में, बेहतरीन। तो हम लोग अगर कोई भी डेनरी वैल्यू होती है तो हम उसको किस तरीके से बोलते हैं? हैशटैग, हैशटैग थर्टी टू। और अगर हमारे पास हेक्साडेसिमल वैल्यू होती है in assembly language we represent hexadecimal value. Hexadecimal किस तरीके से करेंगे? एट द रेट के साइन से, ओ एम्परसेंड के साइन से। Let me write that for you. Ampersand का साइन होता है इस तरीके का। फॉर एग्जांपल मैं बोलता हूँ एफ एट, एफ एट, तो इसका मतलब क्या है एक्चुअली? एफ एट का मतलब क्या है एक्चुअली में? तो दैट्स बेसिकली ज़ीरो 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 वन, और एफ का मतलब होता है वन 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 वन, इस तरीके से। तो दो ग्रुप्स बनते थे हेक्साडेसिमल के अंदर। आई होप किसी को कोई हेक्साडेसिमल में प्रॉब्लम नहीं होगी, सही है। चलो ये है भाई बेसिक नॉलेज, अच्छी खासी चीज़ों को ब्रेक डाउन करने की कोशिश की है। अब आते हैं आप लोगों के एक्चुअल टॉपिक के ऊपर, दैट्स योर और गेट और बिटवाइज ऑपरेशन, सही है। एक एक करके करेंगे इन सब चीज़ों को जो अभी तक मैंने पढ़ा है, ये सब लिंक करके अब सारी चीज़ें आप लोगों की एक साथ हम लोग पढ़ते हैं। चलो let's start with OR gate. It's a very simple concept. Let me use this.
और बिटवाइज ऑपरेशन। अब हम समझेंगे और बिटवाइज ऑपरेशन क्या होता है। चलो होपफुली सबको और गेट की लॉजिक याद होगी। एक एक करके देखते हैं सारी चीज़ों को। मैं पहले यहाँ पे एक टेबल सी आप लोगों के लिए बना देता हूँ। ज़ीरो, चलो अब मेरे साथ सबने वैल्यूज़ बतानी है, सही है? और गेट की लॉजिक की बात करूँगा मैं आप लोगों से पहले। तो अगर ये वैल्यू ज़ीरो है, zero zero one one zero one zero one. चलो मुझे बताओ, अगर मेरे पास और गेट करना है मुझे इन दोनों वैल्यूज़ को आपस में, तो मेरे पास ज़ीरो ज़ीरो पे क्या वैल्यू आती है अगर और गेट की बात करते हैं? अब्दुल्ला बताता हूँ बेटा मैं, अभी फिलहाल यहाँ पे फोकस करूँ। हाँ दैट्स एफ, एफ एट था वो हेक्साडेसिमल के अंदर, सही है, एम्परसेंट एफ एट इस तरीके से। चलो अब ज़रा सा फोकस करें, और गेट की लॉजिक सब दिमाग में रखो, और, और, और गेट की लॉजिक अभी फिलहाल यहाँ पे फोकस करूँ, मैं दिखाता हूँ। एंड का सिंबल होता है ना, जैसे एंड का सिंबल, उसको कहते हैं एम्परसेंट, ए एम पी। चलो अब जल्दी से बताओ सब, और, और गेट अप्लाई करना है जीरो जीरो, आंसर क्या आता है? और गेट की क्या लॉजिक है? कहीं पे भी अगर एक दफ़ा वन आ गया दैट मीन्स कि वहाँ पे वैल्यू वन होगी, लेकिन अगर जीरो जीरो है तो यहाँ पे आउटपुट क्या आएगा? That will be zero. Zero one है, आउटपुट क्या आना चाहिए? That will be one. One zero है, आउटपुट क्या आना चाहिए? वन जीरो, आउटपुट क्या आना चाहिए? वन। वन वन, आउटपुट क्या आना चाहिए? वन और वन, आउटपुट क्या आना चाहिए? वन। बेहतरीन। तो दैट्स योर और बिटवाइज ऑपरेशन। अब इसको ज़रा मैं तुम लोगों को एक अगर अक्यूमुलेटर पे कोई वैल्यू हम लोगों को लेनी हो और उस पर अगर मुझे यही सेम चीज़ अप्लाई करवानी हो तो मैं किस तरीके से करूँगा? Let me show it to you. हम तीन वैल्यूज को कंसिडर करते हैं यहाँ पे भी। वी हैव ऑपकोड, हमारे पास होता है ऑपकोड, हमारे पास होता है operand, and the third one is your explanation. Explanation. चलो अच्छा, और गेट की इंस्ट्रक्शन किस तरीके से दिखती है? इट्स सिंपल और इसी तरीके से दिखता है। अब यहाँ पे ना तीन चीजें हो सकती हैं, वो आप लोगों को बी करके वैल्यू दे सकता है, कोई बाइनरी वैल्यू, या तो वो आप लोगों को हैशटैग करके कोई डेनरी वैल्यू दे सकता है, या तो वो आप लोगों को हेक्साडेसिमल वैल्यू एम्परसेंड साइन के साथ दे सकता है। अभी फिलहाल मैं एन ही यहाँ पे रख रहा हूँ, हम लोग सिर्फ डेनरी वैल्यूज के साथ करेंगे, और भी चीज़ें जो है वो विद बाय टाइम क्वेश्चंस के साथ होती रहेंगी आप लोगों की। जरा एक्सप्लेनेशन लिख लो मेरे साथ। Bitwise OR operation, bitwise OR operation of the contents. Abdullah बताता हूँ बेटा, ये जो टेबल बनाई है ना, इसको एक रिवाइज करवाने के लिए मैं भी बताता हूँ। Bitwise OR operation of the value of the content of the content of accumulator with the operand, with the operand. चलो जरा देखते हैं अब इसको डिटेल में, क्या कहना क्या चाह रहा हूँ, करना क्या चाह रहे हैं हम लोग इसमें, हर एक एक चीज़ को देखते हैं। लेट मी गेट योर, एक हम लोग यहाँ से इसको ले लें अपने पास। यस दिस वर्क्स, इसके ऊपर ही परफॉर्म करेंगे सारी चीज़ों को। चलो अब मैं तुम लोगों को करके दिखा रहा हूँ, सब मेरे साथ फोकस करेंगे। तो ये हमारे पास वैल्यू है, अभी फिलहाल इमेजिन कर लो मेरे साथ सब कि this is a value that we have in accumulator. Accumulator में हमारे पास एक बाइनरी वैल्यू है विच इज 101100110, सही है। This is your binary value which is in accumulator. और अब मुझे करना है बिट वाइज और ऑपरेशन, और, और कौन सा करना है जरा यहाँ पे देखना मेरे साथ। अब मुझे करना है और हैशटैग और हैशटैग 32, सही है। और हैशटैग 32 अगर मैं लिखता हूँ इसका मतलब क्या है, जरा इसको बहुत डिटेल में देखते हैं विद एग्जाम्पल्स सब चीज़ों को। Let me get this copy and paste, एक दफ़ा अरेंज कर लूँ फिर एक फ्लो में चीज़ों को समझा देता हूँ।
चलो बहुत सिंपल है, सब मेरे साथ फोकस करेंगे और एक एक करके सबने जवाब देना है, सब जरा चैट पे एक्टिव रहे मेरे साथ। अच्छा, अगर मैं बोल रहा हूँ और हैशटैग थर्टी टू, पहले एक काम करो मेरे साथ कि मुझे इस थर्टी टू की वैल्यू को ज़रा इस पे लिखवा के दिखा दो मुझे जल्दी से सब। मैं इसको बाइनरी फॉर्मेट में कन्वर्ट करूँ, थर्टी टू को बाइनरी फॉर्मेट में कन्वर्ट करूँ जल्दी से, जल्दी जल्दी तेज़ काम करेंगे। बाइनरी वैल्यू बनानी है थर्टी टू की। अगर वो बोल रहे हैं और थर्टी टू, उसका मतलब क्या है, किस तरीके से करते हैं? That's one, that's two, that's four, that's eight, sixteen, thirty two, sixty four and one twenty eight, इसी तरीके से किया जाता है। चलो बेहतरीन हो गया। तो अगर मैं तुम लोग, चलो let me change this to और sixty four, that's much better approach. चलो सवाल चेंज कर रहा हूँ थोड़ा सा, मैं कर रहा हूँ और हैशटैग सिक्सटी फोर। तो अब मुझे अगर सिक्सटी फोर को बाइनरी में करना पड़ेगा तो मैं किस तरीके से करूँगा, मैं सिक्सटी फोर पे जाके वन लगा दूंगा, बाकी सबको जीरो कर दूंगा। ये हो गया जी पहला स्टेप आप लोगों का। अब बिटवाइज ऑपरेशन क्या होता है, that's the most important thing. अब यहाँ पे सब गौर से देखेंगे मेरे साथ। बिटवाइज ऑपरेशन कुछ भी नहीं है, बेसिक लॉजिक गेट की ऑपरेशन आपने अप्लाई करना है, किस तरीके से करना है, दैट्स द मेन थिंग। अगर वो समझ आ गया फिर कोई मसला नहीं होगा। आपने बिटवाइज ये होते हैं, इस चीज़ को कहते हैं बिटवाइज ऑपरेशन। चलो अब बताओ, मैं इस बॉक्स को मूव करता जाऊंगा, मुझे वैल्यूज बताओ। जीरो जीरो आंसर क्या आना चाहिए मेरे पास, जीरो जीरो और करो। अगर मैं बोलता हूँ और हैशटैग सिक्सटी फोर, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि अक्यूमुलेटर में जो भी वैल्यू मौजूद है उसके साथ और गेट अप्लाई कर दो हैशटैग सिक्सटी फोर वाली बाइनरी वैल्यू के साथ। चलो अब बताओ जल्दी से सब, जीरो जीरो आंसर क्या आएगा मेरे पास, zero zero what will be my answer, logic gate और गेट की लॉजिक गेट जीरो जीरो, हाँ बेटा और गेट की और, और गेट पढ़े ना हम लोग। चलो zero zero that will be zero. चलो अब मैं इस बॉक्स को मूव कर रहा हूँ, अब इस इन दो वैल्यूज की बात करूँ, वन जीरो वन जीरो, वैल्यू बताओ, वैल्यू बताओ। अब्दुल्ला इमरान बेटा अभी फिलहाल मुझे सिर्फ जवाब देते रहो, सिर्फ इस चीज़ का जवाब देते रहो, मैं पूरा कॉन्सेप्ट एक दफ़ा फ्लो में फिर से रिपीट करूंगा, उसकी टेंशन नहीं। वन जीरो आंसर क्या आएगा, दैट विल बी वन, तो यहाँ पे वैल्यू वन लिख दी मैंने, बस सिर्फ और गेट अप्लाई कर रहा हूँ, बिट वाइज ऑपरेशन कहते हैं इसको। नेक्स्ट उस पर चलते हैं। चलो अब इसकी वैल्यूज बताओ, one zero that's again one, बेहतरीन। जीरो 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 जीरो, जल्दी जल्दी, तो दैट्स अगेन जीरो।
One zero one, basic OR gate, that's it. One zero one. अच्छा, एक चीज़ पे ज़रा फोकस करना, मैं इस चीज़ को समझाऊंगा, पहले ज़रा फोकस करना। हमारी पुरानी वैल्यू के अंदर ज़ीरो वैल्यू थी अक्यूमुलेटर में, हमारी पुरानी वैल्यू में ज़ीरो वैल्यू थी, यस या नो? अक्यूमुलेटर में यहाँ पे इस बॉक्स में वी हैव ज़ीरो वैल्यू, ऐसे ही है। अगर मुझे कभी भी इस ज़ीरो वैल्यू को सेट करना है तो मैं क्या करूँगा? सोचो, थोड़ा सा सोचो इसके बारे में। इसको अगर मुझे सेट करना है, इस ज़ीरो वैल्यू को अगर वन करना है, मैं इसको समझाऊंगा, बेहतरीन जवाब है, और गेट इस्तेमाल करेंगे हम। अच्छा अब बताओ ज़रा, बेहतरीन बेहतरीन आयशा। अच्छा अब बताओ ज़ीरो वन आंसर क्या आना चाहिए इसका? मैं समझाता हूँ इस चीज़ को, टेंशन नहीं। ज़ीरो वन आंसर क्या आना चाहिए? वन। तो हमारी पुरानी वैल्यू जो थी वहाँ पे ज़ीरो था, अब क्योंकि हमने हैशटैग सिक्सटी फोर किया है तो सिक्सटी फोर का मतलब है इस पर्टिकुलर बिट के नीचे एक तरीके से वन लगा के उसको और गेट करवाया है, तो उसकी वैल्यू जो है वो सेट होके वन हो चुकी है। इसके बारे में और डिटेल में बात करेंगे आप लोगों से, अभी फिलहाल बेसिक बिट वाइज ऑपरेशन समझो। वन जीरो आउटपुट बताओ, वन जीरो आउटपुट बताओ, वन। बेहतरीन जवाब सबका। अब इसको हम यहाँ से बॉक्स को हटा देते हैं अपने। चलो, तो दैट्स बिट वाइज और ऑपरेशन। इसको क्या कहते हैं? बिट वाइज और ऑपरेशन। इससे फायदा क्या होता है ये तो आप लोगों को करना आ गया, लेकिन अब monitoring Control System में इसका फायदा क्या है? इसका फायदा ये है कि आप लोग इससे कोई भी बिट को सेट करना चाहो ना, वो आप कर सकते हो। किस तरीके से मैं करके दिखाता हूँ आप लोगों को अभी। अच्छा पहले तो मुझे ये बताओ, अब्दुल्ला इमरान बाकी सभी बताएं कि सबको बिट वाइज और ऑपरेशन समझ आ गया? अगर मैं बोलता हूँ और हैशटैग सिक्सटी फोर या और हैशटैग थर्टी टू या और हैशटैग हम लोग ले लेते हैं फिफ्टी सिक्स, तो कोई भी वैल्यू ले लो, उसको तुमने बाइनरी में कन्वर्ट करना है और गेट अप्लाई करना है एक एक करके बिट वाइज, दैट्स इट। सबको क्लियर है यहाँ तक? थोड़ा सा स्पीड तेज करते हैं। तो इनकी बात कर रहे हो अब्दुल्ला इमरान, इनकी इनकी बात कर रहे हो? बस ये फाइनल वर्जन है आपके अक्यूमुलेटर का फाइनल आंसर है ये। अब अक्यूमुलेटर में ये वैल्यू स्टोर हो चुकी है। इसका फायदा क्या है, नुकसान क्या है, वो सब हम बात करते हैं इसके बारे में। इससे हुआ क्या है, करते क्या है, क्यों करते हैं, ये सब चीज़ें भी बात करते हैं इसके बारे में। सही है, चलो सबको अगर बिट वाइज ऑपरेशन क्लियर है। हाँ अब्दुल्ला बोलो। अब्दुल्ला पूरा नाम क्या है तुम्हारा?
Then what is the difference between these and the shiftings? बेटा शिफ्टिंग से तो आप पूरी वैल्यूज को लेफ्ट और राइट की तरफ मूव कर रहे होते हो ना, ये तो हमने बिट वाइज और ऑपरेशन किया, हर एक एक बिट पे और गेट अप्लाई किया। शिफ्टिंग तो बिल्कुल अलग कॉन्सेप्ट है, उसमें आप पूरी शिफ्ट लेफ्ट साइड पे पूरा मूव कर रहे होते हो अपनी वैल्यूज को लेकर, या राइट साइड पे मूव कर रहे होते हो। यहाँ पे हमारे पास बिट वाइज और ऑपरेशन हो रहे हैं, सही। इसका फायदा क्या है, चलो मैं बताता हूँ। नहीं नहीं, टारगेट वार्गेट सेम नहीं है, मैं बताता हूँ उसके बारे में। वो अलग कॉन्सेप्ट था, ये अलग कॉन्सेप्ट है। चलो इसका फायदा क्या है जरा इसके बारे में बात करते हैं। Use of, use of or instruction, or instruction in monitoring and control system. Monitoring control system में इसका क्या फायदा है? चलो नोट लिख लो यहाँ पे। Whenever you want to set a bit, जब भी आपने बिट को सेट करना हो, you want to set a bit, a single bit, या अ बिट सही रहेगा, we use or bitwise operation. हम क्यों करते हैं? इसकी वजह इतनी सी है क्योंकि और गेट जो है वो एक लॉजिक इस्तेमाल करता है, और वो लॉजिक क्या है कि अगर कहीं पे भी वैल्यू वन आ गई, किसी भी एक वैल्यू में हमारे पास वन आ गया, तो आंसर क्या होता है जरा सब चैट में बताएं मुझे। अगर कहीं पे भी वैल्यू वन आ गई तो what will be my answer. इसको रट्टा नहीं लगाना है, इसको समझो, चीज़ों को थोड़ा सा समझो, क्योंकि इसके बड़ा बड़े ट्रिकी क्वेश्चंस आते हैं, तो इसको कॉन्सेप्ट को समझो। हम लोग और गेट को किसी भी बिट को सेट करने के लिए क्यों इस्तेमाल करते हैं? हम लोग इस वजह से करते हैं ताकि अगर उसमें वैल्यू वन हो ऑलरेडी, फॉर एग्जांपल सपोज करो अक्यूमुलेटर में ऑलरेडी वैल्यू वन है और मैं यहाँ पे वन लगा दूं, तो क्या मेरी वैल्यू चेंज होगी? यस या नो? और और गेट कर दूं उसको, दोनों को। मेरे पास अक्यूमुलेटर में ऑलरेडी वन था, एक और मैंने वैल्यू वन लगाई और दोनों को और गेट करवा दिया, तो क्या मेरे पास वैल्यू चेंज होगी? नहीं चेंज होगी, हमेशा वन ही रहेगी, राइट? वन ही रहेगी, कोई कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और अगर वैल्यू जीरो होती तो क्या वन हो जाएगी? यस या नो? तो इसके कॉन्सेप्ट को समझो, रट्टा मत मारना इसका। जब भी आपने किसी भी वैल्यू को जो कि जीरो वैल्यू होगी उसको अगर सेट करना होता है, मतलब वन करना होता है, तो आप क्या करते हो, उसको उस पर्टिकुलर बिट पे जाके आप वन लगा के और गेट कर देते हो। मैं करके दिखाता हूँ अब आप लोगों को। चलो let's start with a particular question. एक ऐसी रैंडम क्वेश्चन लेते हैं हम लोग जरा अपने पास। लेट्स टेक सेम क्वेश्चन कर लेते हैं बल्कि।
Copy and paste. For example suppose करो ये मेरे पास एक बाइट है, तो ये इन बिट्स पे वन या ज़ीरो हम लगाते कैसे, मैं बता रहा हूँ बेटा, अभी अभी देखना। ये हमारे पास एक बाइट है और यहाँ पे ना ये हमारा फ्लैग है, मैं इनको लेबल कर रहा हूँ हर बिट को। The first one is my flag, the first one is my flag, the second one is my alarm, alarm one है ये, ये अलार्म टू है, ये अलार्म थ्री है। इनको ऐसी मैंने वैल्यूज ना डिनोट कर दी हैं, ऐसी रैंडम वैल्यूज दे दी हैं उनको। पहला वाला है हमारे पास जो फर्स्ट वैल्यू फर्स्ट बिट है, that's my flag. The second one is A one मतलब alarm one, the second one is, the third one is A two मतलब alarm two, the fourth one is A three मतलब अलार्म थ्री, सही है। और ये जो वैल्यू है ना, ये मेरी वैल्यू एक मेमोरी लोकेशन पे स्टोर हुई हुई है which is two hundred, two hundred memory location. अच्छा अब मुझे ज़रा बताओ तुम लोग, अगर मुझे इस पूरे बाइट को बहुत गौर से जब, सबने जवाब देना इसका, अगर मुझे इस 200 लोकेशन पे एक मेरे पास वैल्यू स्टोर हुई है बाइट, अगर मुझे इसको असेंबली लैंग्वेज में अक्यूमुलेटर में लोड करवाना है तो मैं किस तरीके से करूँगा? मेरे पास एड्रेस मौजूद है, मैं किस तरीके से लोड करवा सकता हूँ अक्यूमुलेटर में इसको? सोच के जवाब दो। हमारे पास तीन तरीके थे, एक था एल डी एम, एक था हमारे पास एल डी डी, कौन सा इस्तेमाल करेंगे? मेरे पास एड्रेस मौजूद है, अगर मुझे इस पूरी वैल्यू को अक्यूमुलेटर में लोड करवाना है तो मैं क्या इस्तेमाल करूंगा? सोच समझ के जवाब दो। I use L D D. क्या बोलूँगा मैं? बोलूँगा L D D two hundred. ऐसे ही है कि टू हंड्रेड पे जाओ, जो वैल्यू मौजूद है उसको अक्यूमुलेटर में लोड कर दो, सही है। चलो बेहतरीन हो गया यहाँ तक। अच्छा अब जरा सवाल सुनो मेरा, क्वेश्चन मेरा ये है, क्वेश्चन देखो मेरा, set alarm three to on without changing other bits. बाकी बिट्स को चेंज करे बगैर, सवाल सुनो मेरे गौर से, बाकी बिट्स को चेंज करे बगैर, अभी फिलहाल मुझे बताओ क्या अलार्म थ्री सेट हुआ हुआ है, यस या नो? क्या मेरा अलार्म थ्री सेट हुआ हुआ है, यस या नो? जरा सब चैट पे एक्टिव हो जाओ यार, तेज तेज काम करें, इसको खत्म करते हैं जल्दी से।
क्या मेरे पास अलार्म थ्री सेट हुआ हुआ है? यस या नो? तेज तेज जवाब, सबका जवाब चाहिए मुझे। It is not set. सवाल में क्या कह रहे हैं? Set alarm three to on without changing other bits, बाकी किसी और बिट्स को चेंज करे बगैर अलार्म थ्री को ऑन कर दो। सही है अब्दुल्ला इमरान, बेहतरीन जवाब है। चलो अब जरा इसको किस तरीके से करूंगा, अब इसको समझो मेरे साथ। पहला step, step one, write one, write one below alarm three, alarm three के नीचे वन लगाओ, and the rest should be zero, and the rest should be zero, the rest should be zero. Step two, बेहतरीन शेर यार, और that new binary value, और that new binary value, जो आपने एक नई बाइनरी वैल्यू बनाई है उसको और कर दो। किस तरीके से, अब जरा सब मेरे साथ देखें। Let me copy this again. चलो सब यहाँ पे फोकस करेंगे मेरे साथ। This is my question, ये मेरा क्वेश्चन है, अब इसको मुझे सॉल्व करना है। सिंपल सा काम करेंगे हम लोग। Let me fix this, एक मिनट। चलो अब सब फोकस करें मेरे साथ। अब थोड़ी सी स्पीड तेज रखूंगा ताकि आप लोग मेरे साथ इंटरेक्ट कर सको। चलो सवाल क्या था भाई? सवाल ये था आप लोगों का, अलार्म थ्री को आपने सेट करना है, मतलब इस पर्टिकुलर बिट को आपने वन करना है बाकी वैल्यूज को चेंज करे बगैर। तो आप लोगों का स्टेप वन क्या कह रहा है? Write one below alarm three, alarm three के नीचे वन लिख दो। सही है, अलार्म थ्री के नीचे हमने वन लिखा, बाकी सबको मैंने क्या कर दिया, जीरो। ये मेरी एक न्यू बाइनरी वैल्यू कहते हैं इसको हम लोग, इसको हम कहते हैं this is my new binary value. और इसको आपस में करवा दो जरा, मुझे इसका कोई वो बताएगा ये क्या डेनरी वैल्यू क्या बन रही है इसकी? What's the denary value of my new binary value? Denary क्या बन रहा है इसका? दैट्स वन टू फोर एट, सही है। तो ये बन रहा है मेरे पास और हैशटैग एट, बेहतरीन। तो चलो अब अगर मैं और गेट करवाऊं तो मेरे साथ जल्दी से सब करेंगे एक एक करके।
ज़ीरो ज़ीरो और करो, ज़ीरो ज़ीरो और करो जल्दी से सब, विल रिमेन सेम, बेहतरीन। वन ज़ीरो और करो, will remain same, zero. One zero और करो, oh my bad, this is one, one zero और करो, वन, बेहतरीन। अच्छा अब आ जाओ मेन चीज़ पे, जो हम लोगों का क्वेश्चन था कि अलार्म थ्री को हमने सेट करना था, दैट्स वन करना था। तो अब ज़ीरो से क्या हो जाएगा वैल्यू, ज़ीरो पहले थी, अब हम लोगों को इसको वन करना है, तो ज़ीरो वन, आंसर क्या आना चाहिए इसका, ज़ीरो और वन, ज़ीरो और वन, आंसर क्या आना चाहिए, it will be one again, one आ गया। अब्दुल इमरान इसकी टेंशन नहीं लो, मैं समझाता हूँ अभी। ये चीज़ समझ आई कि हमने जो बाइनरी वैल्यू बनाई है अपनी, ये चीज़ समझ आई अब्दुल्ला इमरान? ये जो हमने नई अपनी बाइनरी वैल्यू बनाई है वो क्लियर है? चलो बेहतरीन। अच्छा अब हम बात करते हैं इसके ऊपर आ जाओ, वन जीरो आंसर क्या आएगा, one again, one zero again, zero zero again, one zero one. तो क्या मेरे पास एक नई वैल्यू जनरेट होगी जिसमें हमारे पास अलार्म थ्री जो है वो ऑन हुआ हुआ है, येस या नो? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, तेज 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 काम करो। सब सोए वो यार, तुम लोग क्या चाह रहे हो? मैं पढ़ाना छोड़ दूं, क्या क्या करूं, क्लास छोड़ दूं? सब चैट पे एक्टिव हो जाओ भाई, कुछ हो जाएगा तुम लोग को। यस नो में क्या मसला आ रहा है भाई लिखने में? हमारे पास क्या अलार्म थ्री की वैल्यू वन हो चुकी है, यस या नो? तीन बच्चों का जवाब है तब, चार, पाँच, भाई एक्टिव हो जाओ अल्लाह के बंदों, उससे फर्क नहीं पड़ता अब्दुल्ला इमरान। अभी मेन चीज़ जो हमारा गोल था ना वो हमने पूरा कर लिया, सही है। चलो अभी तक हम लोगों ने क्या किया है, हम लोगों ने अपनी मेमोरी लोकेशन में जो वैल्यू मौजूद थी उसमें हम लोगों ने बेसिकली एक नई बाइनरी वैल्यू बनाई है जिसको हम लोगों ने वैल्यू वन रखा। उसके नीचे जिस जिस चीज़ को भी आपने वन करना होता है उसको सेट करना होता है। बेटा ये टू हंड्रेड जो है मेरी मेमोरी लोकेशन है जहाँ पे मेरे पास ये वैल्यू मौजूद थी, सही है। अब एक और तरीके से आप लोगों से सवाल करते हैं। अब वो सवाल क्या करते हैं आप लोगों से, नहीं it's not just a name, it's a memory location है बेटा। एक मेमोरी लोकेशन, जैसे असेंबली लैंग्वेज के अंदर मेमोरी लोकेशन होती थी ना कि टू हंड्रेड पे ये वैल्यू पड़ी होगी वहाँ जाके ले लो, बिल्कुल उसी तरीके से। अच्छा अब वो अगर आपसे बोलें सवाल में कि write the assembly code, question बोलते हैं वो अगर आप लोगों से इस तरीके से, write this in assembly language, इसका असेंबली लैंग्वेज कोड लिखो, write this in Assembly language code. चलो असेंबली लैंग्वेज कोड में किस तरीके से करोगे, सोचो उसके बारे में। सबसे पहली चीज़ क्या होनी चाहिए? पहले तो आप अक्यूमुलेटर में लोड करते हो डाटा को, राइट? बेहतरीन। L D D two hundred, L D D आपने पहले वैल्यू को लोड किया अक्यूमुलेटर में, एल डी डी टू हंड्रेड। इसका मतलब क्या है? L D D two hundred का मतलब क्या है? L D D two hundred का मतलब यह है कि टू हंड्रेड लोकेशन पे जाओ और जो वैल्यू वहाँ पे मौजूद है, जो भी बाइट मौजूद है, उसको उठा के मेरे अक्यूमुलेटर में लोड कर दो। मैंने L D D two hundred से लोड कर दिया। अब मैंने किस पर्टिकुलर वैल्यू के साथ और गेट करवाना है, ज़रा सब जल्दी से बताएं। इसके बाद वाली इंस्ट्रक्शन बताओ। और हैशटैग एट, बेहतरीन, और हैशटैग एट। तो अब मैंने क्या किया, पहले वैल्यू को लोड किया, फिर उसी वैल्यू के साथ जो अक्यूमुलेटर में वैल्यू थी उसके साथ और करवा दिया हैशटैग एट को। तो उससे क्या होगा, जो भी मेरी, नहीं बेटा सिक्सटीन क्यों होगा, वन टू फोर एट, हुसैन सही है, वन टू फोर एट, तो एट होगा ना, और हैशटैग एट करवा दिया। अब मुझे इसी वैल्यू को, जो मेरी अपडेटेड वैल्यू है, ये ये मेरी अपडेटेड वैल्यू है, इसको वापस से हम कहाँ स्टोर करेंगे, हम वापस से इसको स्टोर कर देंगे टू हंड्रेड पे। बेटा राहिद, असेंबली लैंग्वेज नहीं पढ़ा तुमने? असेंबली लैंग्वेज की क्लास ली थी? नहीं नहीं, पहले ही बताओ, असेंबली लैंग्वेज की क्लास ली थी? हाँ, तो असेंबली लैंग्वेज में एलडीडी पढ़ा था ना, डायरेक्ट एड्रेसिंग की वैल्यू पे, उस पे जाओ, एड्रेस पे जाओ, वहाँ से वैल्यू उठाओ और लोड कर दो। That's the thing that we did. तो L D D two hundred, two hundred पे जाओ, जो भी बाइट मौजूद है उसको उठाओ, लोड कर दो। अब जब आपने लोड कर दिया तो उसके बाद वो कह रहा है और हैशटैग एट करो उसके साथ, ताकि जो हमारी फोर्थ बिट है ना वो वन हो सके। तो हमने और हैशटैग एट किया तो उससे हमारा जो अलार्म थ्री था वो ऑन हो चुका है। फिर से वापस से इसको स्टोर करवा दिया टू हंड्रेड पे। तो this is my final code, सही है? हाँ, अगर उसकी तो फिर प्रैक्टिस करोगे ना बेटा तुम इसकी अब, सही है। सर अगर आपने ए टू और ए थ्री दोनों ऑन करने होते तो और हैशटैग ट्वेल्व होता। बेहतरीन जवाब, बेहतरीन जवाब। अगर मुझे ए थ्री और ए टू दोनों ऑन करने हैं तो मेरे पास मैं ए थ्री के नीचे भी वन लिखता, ए टू के नीचे भी वन लिखता, और उसकी जो बाइनरी वैल्यू बनती है उसको मैं और करवा देता, सिंपल। सबको यहाँ तक क्लियर है? यस या नो? बिल्कुल बेहतरीन मादी। और जो है वो ट्वेल्व हो जाता, बेहतरीन। और हैशटैग ट्वेल्व बोल देता हूँ, बेहतरीन बेहतरीन। सब ज़रा चैट पे एक्टिव हो। अब्दुल्ला इमरान, अबीरा सईद, अहमद, आर्यन, एमन, दुआ, फवाज, हामिज, हसन, सबको क्लियर है? कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा उससे, अगर ऑलरेडी वन होगा तो कोई मसला नहीं, सेम ही वैल्यू आ जाएगी वापस से। चलो बेहतरीन हो गया। चलो लेट्स मूव ऑन, थोड़ा बहुत चीज़ों को और आगे चलें, या इसका एक पास पर का सवाल करवा दूँ आप लोगों को। आई थिंक इसका एक पास पर का सवाल कर लो तो मज़ा आ जाएगा। चलो पास पर का सवाल देता हूँ तुम लोगों को। एक Paper 3 का क्वेश्चन करवाता हूँ, Paper 3 का क्वेश्चन कर लो। Paper 1 के तो बहुत हल्के सवाल हैं, बहुत आसान सवाल है। पहले Paper 3 का एक सवाल कर लो मेरे साथ। इसका पार्ट डी करेंगे हम लोग, सही है, सिर्फ पार्ट डी। चलो ज़रा मेरे साथ फोकस करो, पढ़ो मेरे साथ, सब गौर से पढ़ें इसको। A hardware device to affect the temperature of each tank is on or off depending on the value of a bit in memory location 6753. सही है, एक मेमोरी लोकेशन है 6753. If bit 4, अगर हमारे पास बिट 4, यहाँ पे बिट नंबरिंग देख लो, बिट 4 कौन सी है, ये बाइट 1 की ये बिट 4 है, विच इज फिफ्थ एक तरीके से हमारे पास 1 2 3 4 फिफ्थ, सही है। वो क्या कह रहे हैं, इफ बिट 4 इज 1, अगर bit 4 is 1 then the hardware device in fish tank 4 is on, ठीक है। राइट असेंबली इंस्ट्रक्शन, एक क्या कह रहे हैं वो, assembly language instruction to set bit 4, इस बिट 4 को आपने क्या करना है, of memory location 6753 to 1 without changing any other bits, सही है। 6753 पे जो वैल्यू, जो बाइट मौजूद है उसको एक्सेस करो, उस पे जो बिट 4 है which is actually this value, सही है, उसको आपने 1 करना है without changing any other value. बताओ क्या आंसर, किस तरीके से लिखेंगे असेंबली लैंग्वेज, सोचो उसके बारे में। बेहतरीन, पहला स्टेप सही है सबका, बेहतरीन, करो जल्दी से अटेम्प्ट करो। पहली चीज़ क्या है कि इस मेमोरी लोकेशन पे जाके वैल्यू को लोड करना है। बेटा अब्दुल्ला इमरान गौर से देखो, बिट 4 कौन सी है, दिस इज माई बिट 4, तो दिस इज 1 2 4 8 16। सोचो उसके बारे में सब। तो पहली चीज़ क्या होगी, पहली चीज़ होगी कि 6753 पे जाओ, वहां से वैल्यू को उठाओ। तो आप पहले क्या करोगे, L D D six seven five three, six seven five three पे गए, वहां से वैल्यू को उठाई और एक्यूमुलेटर में लोड कर दी। अब मुझे बिट 4 को वो करना है 1, तो मैं यहाँ पे 1 लगाऊंगा, बाकी सारी वैल्यूज को 0 कर दूंगा, तो दैट्स बेसिकली 16। तो और हैशटैग 16 और हैशटैग 16। मादी बेटा 16 है ना, इट्स नॉट 8। अच्छा, अब इसको जब हमने चेंज कर लिया तो अब मैं क्या करूंगा, इसको वापस से स्टोर करवा दूंगा। किधर स्टोर करवाऊंगा, 6753 पे।
That's the final answer. इतना सिंपल काम था, सही है बस। हाँ ये तीन मार्क का सवाल था। चलो थोड़ा बहुत और आगे चीज़ों को लेके चलें। अब आई होप कि इसको बस इस, हाँ बस यही आंसर है, दैट्स इट। एक और सवाल करना है राहित? नहीं नहीं इसको छोड़ दो, इस ऊपर वाली चीज़ को छोड़ दो। अच्छा मादी, राहित सिद्दीकी बेटा मेरे साथ फोकस करो, सवाल को पढ़ो, यहाँ से चीज़ों को देखो। Write assembly language, assembly language लिखने को बोल रहे हैं। Instruction to set, set bit four, bit four कौन सी बिट है? अपने बाइट में जाके देखो बिट फोर कौन सी बिट है। बिल्कुल एस टी ओ जो है वो स्टोर करने के लिए इस्तेमाल हुआ है ना। बाइट फोर समझ आ गई है, सिक्सटीन है, बेहतरीन। अब वो क्या कह रहा है, instruction to set byte bit four of memory location six seven five three. आपका एक बाइट पड़ी हुई आपके पास कंप्लीट एक डाटा मौजूद है, कहाँ पे? सिक्स सेवन फाइव थ्री पे मौजूद है। उधर आपने बिट फोर को वन करना है, सही है। किस तरीके से करोगे? Without changing any other bits. तो किस तरीके से करोगे? आप बोलोगे पहले तो लोड करो उस पर्टिकुलर वैल्यू को, सिक्स सेवन फाइव थ्री पे जाओ, वहां से वैल्यू को उठाओ, लोड कर दो। यहाँ तक कोई मसला राय से देखी? चलो बेहतरीन। अब अगर मुझे इसकी बिट फोर को वन करना है तो मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पे वन लगाऊंगा, बाकी सबको जीरो कर दूंगा। ऐसे ही करते थे हम अभी जो ऊपर स्टेप लिखवाए थे। अच्छा अब इसकी वैल्यू क्या बन रही है, ये वैल्यू बताओ क्या बन रही है, और हैशटैग क्या बन रही है, और हैशटैग सिक्सटीन बन रहा है, बेहतरीन। तो मैं अब जो भी वैल्यू एक्यूमुलेटर में उसके साथ और बिटवाइज ऑपरेशन परफॉर्म कर दो सिक्सटीन के साथ, सही है, और हैशटैग सिक्सटीन। सर और क्यों बेटा, और गेट से ही तो बिट्स को सेट करते हो ना, ये चीज़ पढ़ो। अगर हम लोगों ने अलार्म को सेट करना होता था तो हम लोगों ने क्या करते थे, पूरी चीज़ पढ़ी थी, whenever you want to set a bit we use or bitwise operation, सही है। और गेट की लॉजिक क्या है, और गेट की यही तो लॉजिक है, जहां पे भी वन आ जाएगा उसकी वैल्यू वन कर देगा वो। चलो अब जब वैल्यू चेंज हो गई है तो अब उसको स्टोर करवा दो। कहाँ पे स्टोर करवाओगे ये बताओ, पढ़ेंगे ना बेटा, अभी जोर पर आते हैं, पहले अभी और तो खत्म हो जाए। सिक्स सेवन फाइव थ्री पे करवा देंगे, बेहतरीन। तो दैट्स इट, क्लियर अब राहित सिद्दीकी बेटा, क्लियर है तुम्हें अब? चलो बेहतरीन। अब हम थोड़ा बहुत अब स्पीड तेज कर सकते हैं। आई होप तुम लोगों को बेसिक कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा जो हम बिटवाइज ऑपरेशन कर रहे हैं उसका। अब तुम लोगों को मुझे जो चीज़ करवानी है वो है एंड बिटवाइज ऑपरेशन। चलो अब मैं शायद थोड़ी सी स्पीड आप लोगों की तेज़ रखूं क्योंकि बेसिक्स क्लियर हो गई हैं सबकी। सबको एंड गेट की लॉजिक याद है? अब हम कर रहे हैं एंड गेट।
and bitwise operation. चलो जल्दी से बताओ सब, एंड गेट की लॉजिक क्या होती थी? एंड गेट की लॉजिक होती थी जहां पे भी जीरो आ गया वैल्यू वहां पे वो वैल्यू जीरो कर देता है। चलो अब बताओ, zero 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 output क्या आएगा? It will be zero. Zero one output क्या आएगा? जीरो। वन जीरो आउटपुट क्या आएगा? जीरो। वन और वन आउटपुट क्या आएगा? वन। बेहतरीन। अच्छा, इसमें एक चीज़ नोट करो, ये जो हमने अभी चीज़ परफॉर्म की इसके अंदर थोड़ी बहुत चीज़ों को नोट करो, अपने कॉन्सेप्ट्स को समझो, चीज़ों को सिर्फ रट्टा नहीं मारना है आपने, अब इसको समझो। यहाँ पे अगर इसको गौर से देखो, अगर हमारे पास वैल्यू ज़ीरो होती है और अगर हम उस पर वन लगा के एंड गेट करते हैं तो हमारे पास आंसर सेम आ रहा है, यस या नो? फिर से सुनो, फिर से सुनो, फिर से सुनो गौर से। अगर हमारे पास इनिशियल वैल्यू ज़ीरो होती है, हम उस पर वन लगाते हैं और एंड करते हैं, क्या आंसर सेम आता है, यस या नो? आंसर सेम आ रहा है? फिर से सुनो, फिर से सुनो। अगर हमारे पास वैल्यू एक इनिशियली ज़ीरो होती है, कोई भी वैल्यू होती है, अगर हम उस पर वन लगाते हैं और एंड गेट करते हैं तो क्या आंसर हमारे पास सेम ही आ रहा है? ये बताओ। हमारे पास ज़ीरो फिर से रिपीट हो रहा है ना, बस इस कॉन्सेप्ट को ज़रा दिमाग में रखना। और वन वन को भी देख लो, अगर हमारे पास ऑलरेडी वन होता है और हम उस पर वन लगाते हैं तो क्या आउटपुट में हमेशा वन आता है? सही है। चलो अब मैं तुम लोगों को एक, एक डिफरेंट तरीके से बताता हूँ। ये हमारे पास एक एक्स वैल्यू है, यहाँ पे मैंने वन लगाया हुआ है, सही है, यहाँ पे मैंने वन लगाया हुआ है और इसको मैं एंड कर रहा हूँ। क्या तुम लोग मेरे आउटपुट को देख के आइडेंटिफाई कर सकते हो कि यहाँ पे क्या वैल्यू होगी? सोचो इसको जरा गौर से सोचो, एक्स के अंदर क्या वैल्यू होगी? अगर मेरे आउटपुट में वन ही आ रहा है, अगर मेरे आउटपुट में वापस से वन ही आ रहा है तो इस एक्स की वैल्यू क्या होगी? वन ही होगी। बेहतरीन जवाब है। और अगर यहाँ पे जीरो होता तो क्या आउटपुट आ रहा होता? यहाँ पे वैल्यू हंड्रेड एंड वन परसेंट sure हूँ कि यहाँ पे वैल्यू जीरो होगी। तो ये चीज़ चेक करने के लिए इस्तेमाल हो सकती है क्या? इस लॉजिक को हम लोग चेक करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं कि क्या एक्स की वैल्यू जीरो है या वन है? हमें नहीं पता, हम लोगों के पास जो अक्यूमुलेटर में वैल्यू मौजूद है वो अननोन है। तो अगर मुझे ये चीज़ चेक करनी है कि यहाँ पे वैल्यू वन है या ज़ीरो है तो क्या कर सकते हैं? अगर मैं वन लगाता हूँ और मेरे पास आंसर वन आ जाता है, इसका मतलब है यहाँ पे वन था। और अगर मैं वन लगाता हूँ और आंसर ज़ीरो आ जाता है, इसका मतलब है यहाँ वन नहीं था।
सही है। चलो मैं इसको थोड़ा बहुत अभी बेसिक सी तुम लोग की एक बेस क्रिएट करने की कोशिश की है। आई होप थोड़ा बहुत तुम लोगों को कॉन्सेप्ट समझ आया होगा इससे। इसके बारे में और डिटेल में बात करता हूँ अभी तुम लोगों से। अभी सिर्फ और सिर्फ बिटवाइज ऑपरेशन को समझते हैं। अच्छा, let me write the explanation. ज़रा हम अपने उसको कॉपी कर लें अपने पास, ये तीन टर्म्स। वैसे एक काम कर सकते हैं, हम पूरा ही कॉपी कर लेते हैं। हम्म, दिस वर्क्स। चलो सबका फोकस चाहिए मुझे यहाँ पे। अच्छा जी, अब एंड के साथ देख रहे हैं, सब गौर से देखेंगे यहाँ पे। मैं एंड की बात कर रहा हूँ अब, बिटवाइज एंड ऑपरेशन करेंगे अब हम of the content of accumulator with the operand. चलो लेट्स स्टार्ट। हमारे अक्यूमुलेटर में ये वैल्यू मौजूद है, इसको ज़रा हम कॉपी करते हैं अपने पास। चलो भैया तेज तेज काम करें। लेट मी क्लियर दिस जल्दी जल्दी। एक्सप्लेनेशन वही सेम होगी, बस एंड ऑपरेशन करेंगे Hussain. Bitwise and operation of the content of accumulator with the operand. पहले और ऑपरेशन कर रहे थे, अब एंड ऑपरेशन करेंगे, सिंपल। चलो अब अगर मुझे क्या करना है, मुझे करना है इस पर्टिकुलर अक्यूमुलेटर में जो मेरे पास वैल्यू मौजूद है उसके साथ मुझे करना है एंड हैशटैग थर्टी टू। सही है, मुझे क्या करना है, एंड हैशटैग थर्टी टू। अल्लाह अकबर। चलो अगर मैं करना है यार, इसको सही से बना लेते हैं, एक मिनट दो मुझे। एंड हैशटैग थर्टी टू। चलो अगर एंड हैशटैग थर्टी टू करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले तो थर्टी टू को मुझे बाइनरी में कन्वर्ट करना है। तो बाइनरी में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, the same concept, one two four eight sixteen thirty two sixty four one twenty eight, thirty two पे जाके वन लगाओ, बाकी सबको ज़ीरो करो। ये तो हो गया भाई बाइनरी की कन्वर्जन। अब हम जल्दी से अपने बॉक्स को लेकर आते हैं जो हमने ऊपर बनाया था, उससे आप लोगों के साथ बिटवाइज ऑपरेशन को सीखेंगे। कॉपी, लेट्स गो। चलो भाई जरा तेज से जवाब देना सब।
बिट वाइज ऑपरेशन करो इसके साथ। Zero zero, what will be my final value? Zero zero zero, कहीं पे भी जीरो आ जाएगा, आउटपुट विल बी चेंज्ड। इसकी वैल्यू बताओ, ये भी जीरो हो जाएगी। अब इसकी वैल्यू बताओ, वन जीरो जीरो, बेहतरीन। इसकी वैल्यू बताओ बेटा, एंड हैशटैग थर्टी टू करा है ना हमने महादी, तो थर्टी टू को बाइनरी में कन्वर्ट कर लो, दैट्स जीरो वन जीरो, बिल्कुल बेहतरीन अब्दुल्ला इमरान। वन जीरो बताओ, जीरो। इसकी वैल्यू बताओ, वन वन वन। अब इसकी वैल्यू बताओ, जीरो। आखिरी वाले की वैल्यू बताओ, वन जीरो जीरो, बेहतरीन। कुछ नोटिस किया तुम लोगों ने? मैं अपने बॉक्स को ज़रा हटा दूं यहाँ से। कुछ नोटिस किया क्या? मेरी एंड वाली वैल्यू और जो मेरे पास फाइनल आंसर आ रहा है वो दोनों सेम आ रहे हैं? कुछ नोटिस करो इसको, सब सुकून से देखो ज़रा। मेरे पास जो एंड हैशटैग थर्टी टू था उसकी वैल्यू और जो मेरे पास आउटपुट आया है वो दोनों सेम आ रहे हैं। This is also thirty two. सिर्फ इस चीज़ को नोटिस करो, समझने की कोशिश करते हैं इसको। इसका मतलब क्या है, थोड़ा बहुत इससे एक्सप्लेनेशन अपनी खुद जनरेट करने की कोशिश करो, थोड़ा सा दिमाग लगाओ अपना भी कि मैं इसे किस तरीके से कंपेयर कर सकता हूँ। अगर मुझे चेक करना हो, गौर से सुनना, मैं इसको अलग से करके दिखाऊंगा। अगर मुझे कभी भी चेक करना हो कि इस पर्टिकुलर बिट पे वैल्यू वन थी, तो मैं क्या करूँगा, मैं इसके नीचे वन लगाऊंगा। बेहतरीन जवाब अब्दुल्ला। मैं इसके नीचे वन लगाऊंगा और उसको एंड करूंगा। अगर मेरा आंसर एंड वाले के बराबर ही आ जाता है, सही, अगर मैं बोलूं C M P hashtag thirty two, अगर मैं ऐसे बोलूं C M P hashtag thirty two, C M P क्या था बाय द वे सबको याद है, कंपेयर करवाते थे, थर्टी टू के साथ कंपेयर करवाना है। तो अगर मैं बोलूं C M P hashtag thirty two, अगर मेरे आउटपुट वाली वैल्यू थर्टी टू के बराबर आ रही है, इसका मतलब है कि यहाँ पे वैल्यू वॉज वन, तो इससे हमें पता चल जाएगा कि हाँ यहाँ पे वैल्यू जो थी वो वन थी। ये सब आप लोगों के कॉन्सेप्ट्स हैं, रट्टा मत मारना इसको। चलो ज़रा मैं थोड़ी बहुत और चीज़ें लिखवाऊँ तुम लोगों को और इसकी एक्सप्लेनेशन दूँ तुम लोगों को।
चलो सर, मगर जब हमने अक्यूमुलेटर बनाया तो हमें पहले ही पता था कि वो वन है। हाँ कोई मसला नहीं हुसैन, अभी तो समझ रहे थे ना चीज़ों को, ये तो बिट वाइज ऑपरेशन समझा रहा था ना मैं। अगर तुम्हें पता नहीं होता, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर उन्होंने एक ऐसा ऐसा कुछ बना दिया, तुम्हें इस बॉक्स को खाली दिया हुआ है, तुम्हें पता ही नहीं कि क्या वैल्यू है, सही है, तो इस तरीके से तुम कंपेयर करवा सकते हो। चलो let's start with your monitoring control system के अंदर इसी कॉन्सेप्ट को। ओके जी, let's let's talk about this note. मेरे साथ पहले नोट लिखो। If there was one, if there was one, if there was one in the place of 32, in the place of 32, अगर जहाँ 32 वैल्यू लिखी हुई थी अगर उधर 1 होता, answer after the and operation, after the after and operation would be same. Answer जो होगा वो सेम आएगा एंड वाली वैल्यू के साथ, सेम एज ऑपरेंड वैल्यू। चलो सर, एंड के साथ हमेशा सीएमपी लगा लगेगा, ज़रूरी नहीं है हुसैन, लेकिन लगता है, ज़्यादातर लगता है। अच्छा तुम्हारा वो है कॉन्सेप्ट। चलो अच्छा, सिर्फ ये भी ज़रूरी नहीं है कि एंड जो है हमेशा सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से हो कि सिर्फ चेक करने के लिए हो। एंड से हम वैल्यूज़ को सेट भी करवाते हैं। तो मैं एक आज ऐसा सवाल करवाऊंगा तुम लोगों को जो कि एक डिफ़िकल्ट क्वेश्चन था रीसेंट पास पेपर्स का, उससे आप लोगों ने सेट करनी थी वैल्यू को। मैं भी बताता हूँ तुम लोगों को, वो सवाल दिखाता हूँ। चलो ज़रा थोड़ी बहुत और चीज़ें लिखते हैं। Let me copy one thing, हाँ this thing. अब हम सीखेंगे use of and instruction in monitoring control system. अच्छा, जिस वक्त तुम लोगों की बोरियत स्टार्ट हो जाए ना तो मुझे बता देना। सर ऐसे तो फिर हर गेट सेट करने के लिए, हाँ लिखो लिखो लिखो, मैं कहीं और नहीं जा रहा। चलो तुम लोगों का फोकस आउट नहीं होना चाहिए, मेरे साथ रहो सब। अब हम बात करेंगे यूज ऑफ एंड इंस्ट्रक्शन। अभी तो समझ आ रहा है ना शहरियार?
हाँ हाँ बस ठीक है ना, और क्यों परेशान क्यों कर रहे हो भाई, अजीब टेंशन दे दी। चलो भी ठीक। Use of and instruction in monitoring control system, जल्दी जल्दी से देखते हैं इसको। अच्छा अब मैं क्या बोल रहा हूँ, नोट जिसने लिख लिया लिख लिया। चलो अब जरा यहाँ पे देखो, कुछ चीज़ें और मेरे साथ लिखो। पहला point, and is used to check if the bit was set, if the bit was set, set का मतलब क्या होता था, ब्रैकेट में लिख रहा हूँ 1 और 0। If you want to check, if you want to check, then and instruction and is followed by CMP instruction. चलो अब इसको थोड़ा बहुत और ब्रेक डाउन करते हैं। अच्छा मैं एक काम करता हूँ, तुम लोगों को ना चीज़ों को कॉम्प्लिकेट करने के बजाय हम लोग जो हैं ज़ॉर गेट को जो है वो नेक्स्ट क्लास में शिफ्ट कर देंगे। आज मेरे साथ पूरा संडे को तुम लोग की एक्स्ट्रा क्लास रख देता हूँ, ठीक है, maximum thirty minutes, thirty to forty minutes के ज़्यादा से ज़्यादा, उसमें फिर ज़ॉर गेट ख़त्म कर लेंगे मेरे साथ। लेकिन अभी फ़िलहाल जो है एंड पे फुल फोकस करके, नहीं नहीं संडे की बात कर रहा हूँ बेटा, संडे को ऑफ होता है ना तो आप लोगों की क्लास रख देंगे thirty minutes, thirty to forty minutes की, बस जल्दी से ज़ॉर गेट ख़त्म कर लेंगे। आज इसको कॉम्प्लिकेट हो जाएगा आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ना, चीज़ों को मिक्सअप ना कर दो, सही है। चलो let's start with your, अगर मुझे बिट को चेक करना होता है, एक सवाल डिटेल में करते हैं जितना टाइम है हमारे पास अभी फ़िलहाल, तो एंड गेट तो पक्का कर लेते हैं आज। सर मंडे को क्या होगा और एग्जाम है तो अच्छा हुसैन बात करते हैं, टेंशन नहीं, टेंशन नहीं लो। चलो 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 जरा अब सब फोकस करें मेरे साथ, सब फोकस करें भाई। अच्छा अब अगर मैं बात करता हूँ तुम लोगों से एक बिट ले लेते हैं हम लोग जल्दी से, यहाँ पे कोई एक पर्टिकुलर बाइट बना लेते हैं अपनी, एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं डिटेल। अब हम बिट चेक करना सीख रहे हैं।
Checking bit. चलो अब जरा सब फोकस करेंगे मेरे साथ। हमारे पास एक पर्टिकुलर बाइनरी वैल्यू है, इसको कंसिडर करेंगे। इसकी मेमोरी लोकेशन है 423। 423 मेरी मेमोरी लोकेशन है जहाँ पे ये डाटा मौजूद है, और डाटा क्या है वो भी दिखा रहा हूँ तुम लोगों को। मेरे पास जो डाटा है वो कुछ इस तरीके का है। मेरे पास 0 0 0 1 0 0 0 0। मैं यहाँ पे नंबरिंग भी कर देता हूँ तुम लोगों की बिट्स की। बिट्स की जो नंबरिंग होती है that's 0, this is 1, this is 2, this is 3, this is 4, this is 5, this is 6, this is 7। ये बिट नंबरिंग की है मैंने बेसिकली। हाँ बेटा अभी सवाल को सुनो, मादी सवाल को सुनो, टेंशन नहीं लो, सही है। अब सवाल मेरा ये है आप लोगों के साथ, ये मेरे पास एक, एक रैंडम क्वेश्चन दे रहा हूँ आप लोगों को। मेरे पास एक बाइट है जो कि 423 मेमोरी लोकेशन पे मौजूद है, उसकी बिट नंबरिंग मैंने कर दी है। अब उसके बाद सवाल देखो गौर से सब। क्वेश्चन है मेरा, लोड करेंगे एक्यूमुलेटर में लोड करेंगे हुसैन, गौर से देखो अभी। क्वेश्चन है मेरा, check does bit four, bit 4 मतलब ये वाली इसकी बात हो रही है, bit 4 contains 1 और नॉट। आपने क्या करना है, चेक करना है कि क्या मेरे पास बिट 4 के अंदर 1 है या नहीं है। सही है, बिट 1 जो है वो सेट हुआ हुआ है या नहीं है। चलो कंटेन्स 1, बेसिकली ये चेक करना है, बिट 4 कंटेन्स 1 और नॉट। पहला step, step number 1, put 1 below, below the bit you want to check. जो भी पर्टिकुलर बिट आप लोगों ने चेक करनी है, put 1 below the bit you want to check. Step 2 करके दिखाऊंगा, टेंशन नहीं लो। एंड द वैल्यू जो आपने अभी नई बाइनरी वैल्यू बनाई है, and the new binary value, and the new binary value with the value in accumulator, with the value in accumulator. Step 3, compare with the new value created, with the new value which you created. इतना सिंपल काम है, बिल्कुल बेहतरीन अब्दुल इमरान। चलो अब हम बात करेंगे, दोनों सिनेरियोज में करके दिखाऊंगा। अगर मेरे पास यहाँ पे वैल्यू वन है तो आउटपुट किस तरीके से दिखाएगा, अगर वैल्यू ज़ीरो है तो किस तरीके से दिखाएगा, सब गौर से देखना है आप भाई मेरे साथ। मैं ज़रा इस आपकी बाइनरी वैल्यू को ज़रा कॉपी कर लूँ। अब पहला केस देख रहे हैं हम लोग, अगर यहाँ पे मेरे पास बिट फोर में वन है तो सही है। अब पहला केस देख रहे हैं जिसमें है इफ वन, अगर वन है तो किस तरीके से होगा, सब गौर से देखो। स्टेप वन क्या है भाई, स्टेप वन बताओ क्या करना है। Put one below the bit you want to check. हमें किस बिट को चेक करना है, फोर को चेक करना है, यस या नो सर, सब चैट पे एक्टिव हो मेरे साथ। क्या मुझे बिट फोर को चेक करना है? बिल्कुल चेक करना है। तो ज़रा मैं इसको साफ सुथरा काम कर दूं आप लोगों के लिए। Let me clean this. चलो अब सब गौर से देखेंगे, फुल फोकस, थोड़ी सी स्पीड तेज रखूंगा मैं। अच्छा, अगर आपने बिट फोर को चेक करना है तो आप क्या करोगे, सबसे पहला काम आप यहाँ पे वन लगाओ, बाकी सबको जीरो कर दो। Step one, put one below the bit you want to check. आपने वन लगाया, अब ये आपकी एक नई बाइनरी वैल्यू बन चुकी है। इसको हम कहते हैं your new binary value. This is your new binary value. सही जी। अब आप क्या करोगे, इसकी मुझे जरा वो बताओ, डेनरी वैल्यू बताओ इसकी क्या बन रही है। What's the denary value, क्या लिखूंगा मैं, what is this, and hashtag one two four eight sixteen, तो सिक्सटीन एंड हैशटैग सिक्सटीन। चलो अब जरा मेरे साथ सब बिटवाइज ऑपरेशन करके जल्दी से आउटपुट बताओ, तेज तेज काम करेंगे। जीरो जीरो आउटपुट क्या आएगा, जीरो जीरो आउटपुट क्या आएगा, ज़ीरो। ज़ीरो ज़ीरो आउटपुट क्या आएगा? ज़ीरो। ज़ीरो ज़ीरो आउटपुट क्या आएगा? ज़ीरो। ज़ीरो ज़ीरो आउटपुट क्या आएगा? ज़ीरो। वन वन आउटपुट क्या आएगा? वन। ज़ीरो ज़ीरो आउटपुट क्या आएगा? ज़ीरो। ज़ीरो ज़ीरो आउटपुट क्या आएगा? ज़ीरो। ज़ीरो ज़ीरो आउटपुट क्या आएगा? ज़ीरो। सही है। अगर मेरे पास, गौर से सुनना मेरी चीज़ अब जो मैं बोल रहा हूँ, अगर मेरे पास बिट फोर में वन मौजूद है तो हमारे पास जो ये वाली वैल्यू है और ये वाली जो वैल्यू है, ये दोनों एग्जैक्टली सेम होंगे, एग्जैक्ट सेम। अगर वन होगा तो मेरे पास जो फाइनल आउटपुट आएगा वो हमेशा सेम होगा। किससे सेम होगा? जो हमारे पास एंड वाली वैल्यू थी। तो मैं किससे कंपेयर करवा सकता हूँ? मैं इसको कंपेयर करवा सकता हूँ C M P hashtag sixteen से। अगर C M P hashtag sixteen की वैल्यू ट्रू है तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे वैल्यू वॉज वन। ये, ये कॉन्सेप्ट समझ आया सबको? फिर से सुनो, फिर से सुनो, गौर से सुनो। अगर मेरे पास C M P hashtag sixteen की वैल्यू ट्रू आ रही थी तो इसका मतलब क्या है कि बिट फोर पे बिल्कुल वहां पे वन मौजूद था। सही है। अब फॉर एग्जाम्पल एक और दफा तुम लोगों को सेम एग्जाम्पल करके दिखाऊंगा, लेकिन अब वहां पे हम लोग वन नहीं रखेंगे। सही है। अब हम बात करते हैं, सर नजर तो आ रहा है कि सेट है, फिर क्यों चेक करते हैं? बेटा सैयद हुसैन, ये तो अभी तुम्हें नजर आ रहा है ना, तुम्हें नजर आ रहा है, हमारे कंप्यूटर को तो नजर नहीं आ रहा ना। हमारा हमारे ये सब एक तरीके से अननोन है हमारे लिए। आपका कंप्यूटर आपकी तरह नहीं है। कभी भी जब कंप्यूटर साइंस को समझ रहे हो ना, तो कभी भी अपने दिमाग से मत समझो, कंप्यूटर के दिमाग से समझो। सही है। महादी, तुम्हारे लिए भी सेम चीज़ है कि कंप्यूटर के दिमाग से समझो। कंप्यूटर के दिमाग को कुछ नहीं पता जब तक उसको हर चीज़ स्टेप वाइज ना तुम लोग बताओ। सीएमपी बेटा शहरियार, ये असेंबली लैंग्वेज का कोड है। सीएमपी कंपेयर करता है वैल्यूज को, जो भी चीज़ तुम्हारे आंसर की वैल्यू है उसको सिक्सटीन से कंपेयर करेगा। सर ये हमें कैसे पता चलेगा कि कब वन रखना है कब नहीं? लाइक अगर चेक करना है तो how will we know कि कब वन? बेटा हमेशा वन लगाओगे, चेक करना है तो हमेशा वन लगाओगे। सही है। अब अगर मैं जीरो की बात करता हूँ तुम लोगों से, अभी हमने इफ वन था तो क्या आंसर आ रहा था, अग, अगर जीरो है तो क्या आंसर आएगा? इफ जीरो, सही है। Let me take this value again, तीनों को ले लेते हैं। Right sir, bit four will be one and rest will be zero. बिल्कुल बिल्कुल। अब मादी यहाँ पे देखना, सब यहाँ पे देखें, फोकस। अगर मैं तुम लोगों को बोलता हूँ, अब सेम चीज़ है लेकिन अब वैल्यू मैं फोर में वन की जगह मैं जीरो कर दूंगा। सही है। अब इमेजिन करो ये चीज़ कंप्यूटर को नहीं दिख रही है, कंप्यूटर को ये नहीं दिख रही है। अपने दिमाग को कंप्यूटर के मुताबिक सोचना है, अपने दिमाग के मुताबिक मत सोचो। सही है। तब आप क्या करोगे, वही सेम चीज़ करोगे, यहाँ पे वन लगाओगे, बाकी सबको जीरो कर दोगे, वही सेम चीज़ करोगे। उसके बाद वही सेम चीज़ एंड ऑपरेशन करोगे, आउटपुट क्या आएगा? आउटपुट क्या आएगा? यहाँ पे जीरो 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 आ गया, ठीक है।
Let me erase this. Zero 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 आ गया, जीरो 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 आ गया, जीरो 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 आ गया, जीरो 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 आ गया, जीरो वन, आंसर क्या आएगा? जीरो एंड वन, जीरो हो जाएगा। Zero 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 zero. अच्छा, अब अगर मैं तुम्हें एंड का पूछूं तो मैंने एंड किस चीज़ को किया था? एंड हैशटैग सिक्सटीन किया था, बेहतरीन। अगर मैं इसको C M P hashtag sixteen करवाऊंगा, क्या मेरे पास वैल्यू उसकी ट्रू आएगी या फॉल्स आएगी? बस अगर ये फॉल्स हो जाए इसका मतलब है कि वहां पे वन मौजूद नहीं था। समझे इस चीज को? अगर वहां पे C M P hashtag sixteen एक तरीके से फॉल्स हो जाए इसका मतलब है वहां पे वन मौजूद नहीं था। तो मैंने दोनों केसेस तुम लोगों को दिखा दिए कि अगर वन भी होगा तो क्या आंसर आएगा, जीरो होगा तो क्या आंसर आएगा। चलो अब इसका अगर मैं तुम लोगों से यही सेम सवाल करूं जो हमने ऊपर सवाल किया था और गेट के अंदर, वेट सवाल कहाँ गया, ये रहा, कि इसी चीज को असेंबली लैंग्वेज के अंदर लिख कर दिखाओ मुझे। इसकी एप्लीकेशन क्या होती है? Monitoring Control System में एप्लीकेशन है। Let me paste this. चलो let's talk about the assembly language code. हमारा एड्रेस क्या था? एड्रेस क्या था इसका? 423, सही है, बिल्कुल ऐसे ही मादी 423 एड्रेस था। तो अब मैं क्या करूंगा, मैं बोलूंगा एल डी डी 423, सबसे पहला काम L D D, let me use red colour, मैं बोलूंगा एल डी डी 423। इससे क्या होगा मेरे पास, हुसैन मैं एक मिनट सवाल देखता हूँ तुम्हारा, ये वाली पूरी वैल्यू लोड हो गई। अब मुझे क्या करवाना है, मुझे चेक करना है कि बिट 4 मेरा सही है या सेट हुआ हुआ या नहीं हुआ हुआ। तो मैं एंड हैशटैग 16 करूंगा। जब एंड कर लिया तो मेरे पास जो आंसर आएगा वो मैं सी एम पी से चेक करूंगा, सी एम पी हैशटैग 16। अगर ये वैल्यू ट्रू है इसका मतलब है कि 1 है, अगर ये वैल्यू फॉल्स है इसका मतलब है कि वो 0 है। इस तरीके से हम लोग अपने कोड को लिखते हैं। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम, किसी को कोई प्रॉब्लम यहाँ तक? अगर किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आई होप तुम लोग ये सवाल सॉल्व कर पाओगे जो मैं पास कर दूंगा अभी तुम लोगों को। चलो बस ये लास्ट सवाल करो, अगर ये सबने सही कर लिया तो आप लोग जा सकते हो, अगर सही नहीं हुआ तो आप लोग नहीं जाओगे।
बाइट के नंबर्स को याद रखना, बाइट बिट की जो नंबरिंग है ना वो है zero one two three four five six seven, इस तरीके से। सुकून से सॉल्व करो इसको, सब सॉल्व करेंगे, खुद ही सॉल्व करेंगे, सुकून से पढ़ो और सॉल्व करो, मैं एंड में करूँगा। ये दो पार्ट सॉल्व करने हैं आप लोगों ने, सुकून से पढ़ो उसको और सॉल्व करो। बिट नंबरिंग देख लेना, zero one two three four five six seven. नहीं नहीं कंपेयर नहीं करवाना है बेटा इसको, चलो करवा लो वैसे तो, लेकिन यहाँ पे करवाना नहीं था। नहीं गलत है बेटा मादी, सुकून से पढ़ो उसको, गौर से चीज़ों को देखो। फ्रॉम लोकेशन फोर, लोकेशन फोर का मतलब क्या है मादी? दिस इसकी बात हो रही है। लोकेशन फोर ये है आप लोगों की। Write the assembly language instruction to check whether the reading in byte 2 came from location 4. Byte 2 बेटा, बाइट अलग चीज होती है, बिट अलग चीज होती है। मादी कॉन्सेप्ट्स को मिक्स मत करो, बाइट की बात हो रही है, बाइट होती है ये पूरी चीज, सही है। इस पूरी बाइट के अंदर एट बिट्स को कहते हैं एक बाइट। इस बाइट के अंदर लोकेशन फोर बेटा ये सिक्सटीन होता है हुसैन, बेहतरीन हुसैन जा सकते हो। और ये पार्ट टू भी कर लो बेटा, पार्ट टू करके फिर जाओ। L D D one zero six, L D D one zero six मतलब वन जीरो सिक्स पे जो वैल्यू थी वो आपने लोड की। उसके बाद आपने क्या करना है, किसके साथ एंड करवाओगे, लोकेशन फोर, लोकेशन फोर पे वन लगाओ, बाकी सबको जीरो कर दो। तो that's basically and hashtag sixteen. अगर वो आपको सर बिट जीरो का क्या मतलब, बिट जीरो का मतलब बस ये कि ये फर्स्ट बिट आपके बाइट की जो नंबरिंग होती है ना, तो that's zero one two three four five six seven. तो जो फर्स्ट आपकी राइट मोस्ट वाली जो फर्स्ट बिट होती है उसको बिट जीरो कहते हैं।
सही है। इसको आपने क्या करना है, सेट करना है अपने फ्लैग को, बिट जीरो को सेट करना है पार्ट टू के अंदर। अच्छा, अगर वो यहाँ पे एक और लाइन दे देते ना, एक और लाइन दे देते तो आपको कंपेयर भी करना होता है यहाँ पे, तो हम कंपेयर भी करवाते हैं, लेकिन अभी फिलहाल एक ही लाइन दी हुई थी तो एंड हैशटैग सिक्सटीन लिखना था आपने, दैट्स इट। सिर्फ एंड हैशटैग सिक्सटीन लिखने के चार मार्क्स हैं बाय द वे, सिर्फ एंड हैशटैग सिक्सटीन, हाँ सिर्फ इसके चार मार्क्स हैं। बेहतरीन, हाँ मैं बेहतरीन। पार्ट टू करो जल्दी से सब। बेटा हुसैन गौर से किस चीज़ को सॉल्व कर रहे हो तुम? पार्ट टू कर रहे हो हुसैन? नहीं ना, हैशटैग जीरो क्या होता है बेटा? हैशटैग जीरो कौन सी वैल्यू आ गई? बिट जीरो, बिट जीरो पे क्या वैल्यू होगी? This is one two four eight sixteen thirty two. Sir how do we know that we have to use and? कहाँ पे बेटा? यहाँ पे रोहान, हाँ तो इस, इस वर्ड को पढ़ो, क्या बोल रहे हो आपको? चेक करने को बोल रहे थे रोहान? अगर चेक करने को बोल रहे थे तो इससे पता चल गया कि मुझे एंड करना पड़ेगा। चेक करने के लिए भी यूज एंड, सही है। अच्छा अब पार्ट टू के अंदर वो कह रहा था write assembly language instruction to set the flag, जो आपकी बिट जीरो है उसको आपने के उसको वन करना है। तो आप क्या करोगे, सिर्फ और सिर्फ आपने हुसैन क्या करना चाह रहे हो बेटा, this is one, this is two, this is four, eight, sixteen, thirty two, sixty four, one twenty eight. तो मैं बिट जीरो को सेट करना है आपने, तो बिट जीरो को सेट करने के लिए आप क्या करोगे, और हैशटैग वन। इसमें क्या मसला है, मुश्किल क्या चीज़ थी इसमें? बेहतरीन, एंड हैशटैग सिक्सटीन और ये और हैशटैग वन, बेहतरीन। हाँ ना, तो ये, ये वाली जो दिस इज वन ट्वेंटी एट, जो बिट सेवन है दैट्स वन ट्वेंटी एट ना। क्या हो गया बेटा तुम्हें, सब सेट चल रहा है जिंदगी में? वन टू, चलो बेहतरीन। महदी, महदी क्या चीज़ समझ नहीं बेटा इसमें? वो क्या कह रहे हैं अब, वो सेट करने को बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं वो? वो बोल रहे हैं सेट करने को। जब सेट करते थे हमने ऊपर, ऊपर एक चीज़ पढ़ी थी और गेट की बिट वाइज ऑपरेशन, तो और गेट में क्या करते थे, अगर किसी भी पर्टिकुलर बिट को सेट करना है तो आप उसके नीचे वन लगाते हो। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं तुम्हें सही से करके दिखा देता हूँ, टेंशन नहीं।
अगर मेरे पास zero one two three four five six seven, ये मेरे पास बाइट है, this is basically byte two. अब आपने इसको फ्लैग को वन करना है, तो आप यहाँ पे वन लगाओगे, बाकी सबको जीरो कर दोगे, राइट। इसी तरीके से करते थे। और गेट कर दो, इसकी वैल्यू क्या बन रही है, this is और हैशटैग वन, दैट्स इट। हाँ बेटा राहित, इसके जो है चार मार्क्स थे सिर्फ इस चीज़ को लिखने के। इसमें सिक्सटीन का एक मार्क था, हैशटैग का एक मार्क था, एंड का एक मार्क था, उसके बाद पूरी चीज़ सही है तो पूरा उसका एक मार्क था। इस तरीके से मार्क्स दिए बच्चे मार्क्स स्कीम के अंदर। क्लियर सबको? सबको क्लियर यहाँ तक? चलो बेहतरीन। अब इंशाल्लाह आप लोगों की क्लास होगी संडे को। आई होप कि तुम लोग इसको रिवाइज करते रहोगे, क्योंकि इसको तुम लोगों ने इधर उधर थोड़ी सी देर छोड़ा है, इसको फंस जाओगे। तो चीज़ों को अगर डेली दो मिनट रिवाइज कर लो इस चैप्टर को खास तौर पे, तो मसला नहीं होगा तुम लोगों को। नेक्स्ट क्लास तक की बात कर रहा हूँ, सही है। फिर जब तुम प्रैक्टिस कर लोगे इसकी इन डिटेल तो कोई मसला नहीं, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए रिवाइज कर लेना संडे तक। संडे को जो है मैं कोशिश करके तुम लोगों की हाफ एन आवर तक की क्लास ले लेता हूँ, या अगर कल ले लूँ कोई मसला तो नहीं किसी को, कल अगर रात में या कभी शाम में कभी क्लास ले लें हम, वो वो चलो मैं ग्रुप पर डिस्कस करता हूँ तुम लोगों से। नहीं नहीं सेम टाइमिंग तो नहीं होगी बेटा, सेम टाइमिंग तो एट की क्लास होती है। चलो मैं तुम लोगों से उस पर डिस्कस करता हूँ, कोई मसला नहीं। या तो मैं संडे को रखता हूँ, सिर्फ मुझे जॉर गेट समझाने और थोड़े बहुत जो रिसेंट पास के क्वेश्चन है वो करवाने हैं, दैट्स इट। सही है, चलो बेहतरीन। आई होप कि तुम लोग असेंबली लैंग्वेज के टॉपिकल पास कर लोगे अब सुकून से। पहले असेंबली लैंग्वेज के टॉपिकल पास खत्म कर लो। सही है, ठीक है, ठीक है, टेंशन नहीं, मैं बताता हूँ एक्स्ट्रा क्लास है तुम लोगों को बता दूंगा। हाँ टेंशन नहीं, संडे को करते हैं, संडे को करते हैं, कोई मसला नहीं। सेट है, चलो ओके जी, अल्लाह हाफिज़।